Hello guys, welcome back to my channel. आज मैं आपको human Blood के बारे में बताने वाली हूँ, तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पर वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। human Blood, तो स्टडी ऑफ ब्लड को हीमेटोलॉजी कहते हैं। तो लिख लेते हैं, स्टडी ऑफ ब्लड को क्या कहते हैं। Study of, study of blood is known as hematology. Hematology. Study of blood को हीमेटोलॉजी कहते हैं। हैं तो हीमेटोलॉजी जनरली दो पार्ट में बटा होता है। एक होता है आपका हीमेटो और दूसरा हो गया लॉजी। तो हीमेटो का मतलब होता है ब्लड, हीमेटो का मतलब हो गया आपका ब्लड, और लॉजी का मतलब होता है टू स्टडी, टू स्टडी यानी ब्लड के बारे में स्टडी करने को हीमेटोलॉजी कहते हैं। अब आपका एक और पॉइंट उठता है कि ये किस टाइप का ऑर्गन है, तो ये एक मेसोडर्मल ऑर्गन है। तो लिख लेते हैं कि ये एक मेसोडर्मल ऑर्गन है। तो blood is a mesodermal organ. Blood एक मेसोडर्मल ऑर्गन होता है, मेसोडर्मल ऑर्गन। एक और पॉइंट है कि ब्लड के स्पेशलिस्ट को क्या कहते हैं, तो ब्लड के स्पेशलिस्ट को हिमेटोलॉजिस्ट कहते हैं। तो लिख लेते हैं कि ब्लड के स्पेशलिस्ट को क्या कहते हैं, तो specialist of blood, specialist of blood is known as, uh, him-, haematologist, haematologist. Haematologist जो डॉक्टर होते हैं, जो ब्लड को, अ, मेजर करते हैं, जो स्पेशलिस्ट होते हैं, उनको हिमेटोलॉजिस्ट कहा जाता है। और जो जिससे मेज़र होता है उसको हीमोसाइटोमीटर कहते हैं। जिस इंस्ट्रूमेंट से मेजर होता है इसको हीमोसाइटोमीटर कहते हैं। तो वो भी लिख लेते हैं कि किस इंस्ट्रूमेंट से इसको मेजर किया जाता है, तो हिमेट-, हीमोसाइटोमीटर से मेज़र किया जाता है इसको। Instrument इंस्ट्रूमेंट शॉर्ट फॉर्म में लिख देते हैं, उतना लंबा लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो हीमोसाइटोमीटर, साइटोमीटर से इसको मेज़र किया जाता है। ये इंस्ट्रूमेंट होता है जिसमें आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लाज्मा, ब्लड सब के बारे में मेज़र होता है, वही कौन आपका हो गया हीमोसाइटोमीटर। अब एक और पॉइंट उठता है कि ब्लड से जिनको फियर होता है उनको क्या बोला जाता है, किस नाम से जाना जाता है। तो जान लीजिए कि ब्लड से जिन लोगों को फियर होता है तो उनको हीमोफोबिया बोला जाता है। जी, जैसे कि बहुत कोई लोगों को किसी न किसी चीज़ से डर होता है, जैसे किसी को हाइट से डर होता है तो उसको एक्रोफोबिया कहा जाता है, किसी को वाटर से फीवर होता है तो उसको एकोफोबिया कहा जाता है। वैसे ही जिनको ब्लड से फीबिया होता है तो उनको हीमोफोबिया कहा जाता है। तो लिख लेते हैं कि fear of blood, fear of blood, fear of blood, तो उनको हीमोफोबिया कहा जाता है। हीमोफोबिया, हीमोफोबिया के नाम से जाना जाता है जिनको ब्लड से डर होता है उनके लिए। अब एक और पॉइंट है जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बहुत ही बार पूछा गया है एग्ज़ामों में कि ब्लड का पीएच वैल्यू कितना होता है, और उनका कभी-कभी रेंज में भी पूछता है, कभी-कभी वैल्यू भी पूछता है पीएच का। तो हम रेंज और वैल्यू दोनों ही बताने वाले हैं इस वीडियो में। तो चलिए लिख देते हैं पीएच वैल्यू और ब्लड, वैल्यू ऑफ ब्लड। तो पीएच वैल्यू होता है उसका सेवन पॉइंट फोर और रेंज में लिख देते हैं ब्रैकेट में आपका सेवन पॉइंट थ्री फाइव से लेके सेवन पॉइंट फोर्टी फाइव। इस ये हो गया आपका रेंज, ये रेंज हो गया और ये वैल्यू हो गया एग्जैक्ट। अब एक और इंटरेस्टिंग सवाल उठता है कि ब्लड का टेस्ट कैसा होता है। तो कभी किसी ने ब्लड को टेस्ट किया है तो प्लीज़ कमेंट में बताइएगा कैसा होता है ब्लड का टेस्ट। लेकिन इस वीडियो में हम बताने वाले हैं वैसे आपको, तो ब्लड का टेस्ट सॉल्टी होता है। तो लिख देते हैं टेस्ट ऑफ ब्लड सॉल्टी लिख देते हैं, लिख देते हैं। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक उठता है कि ब्लड की क्वांटिटी कितनी होती है ह्यूमन बॉडी में। तो मेल और फीमेल में डिफरेंट होती है, मेल का ज़्यादा होता है और फीमेल का कम होता है थोड़ा मेल के हिसाब से। तो लिख देते हैं क्वांटिटी कितनी होती है, तो quantity of blood in human body, तो क्वांटिटी शॉर्ट फॉर्म में लिख देते हैं फीमेल में आपका कितना होता है एंड मेल में कितना होता है।
तो फीमेल में चार से पाँच लीटर होता है और मेल में पाँच से छः लीटर होता है। लीटर शॉर्ट फॉर्म में लिख दिए हैं। अब कभी-कभी होता है ना कि यूनिट में भी पूछ देता है कि यूनिट में कितना होता है मेल का फीमेल का, तो दोनों का लिख देते हैं। तो मेल का आपका हो जाता है दस से चौदह यूनिट यूनिट में, और फीमेल का चौदह से सत्रह यूनिट। इतना यूनिट मेल में होता है और इतना यूनिट फीमेल में होता है ब्लड। तो आज का टॉपिक यहीं पे समाप्त हुआ। तो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा हो। तो वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू सो मच.